क्या आपको पता है इड्रिस एल्बा जो पहले खुद को बहुत ज़्यादा अगली और बहुत ज़्यादा कुद्रूप मानते थे, आज के टाइम में वर्ल्ड के टॉप टेन handsome मैन में सिक्स नंबर पर आते हैं। हम में से बहुत से ऐसे लड़के होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा handsome होते हैं, लेकिन हम इनसिक्योर होते हैं अपने लुक को लेकर। हमें पता ही नहीं होता कि हम इतने ज़्यादा handsome हैं, क्योंकि कई बार लोग जेलेसी की वजह से तारीफ नहीं करते और हम सोचते हैं कि यार मैं बहुत ज़्यादा अगली हूँ, मैं बहुत ज़्यादा कुदरूप हूँ। आज मैं आपको पांच ऐसे साइंस बताऊंगा जो अगर आप में हैं तो आप समझ जाओ कि आप बहुत ज़्यादा handsome हो, बहुत ज़्यादा ही handsome हो। नंबर वन, लोगों का आपकी तरफ बार बार देखना। क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप कहीं नई जगह पे गए हो और लोग आपको बार बार देखते रहते हैं, लोग आपको घूर घूर कर देखते रहते हैं? अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा handsome हो। अगर आप कॉलेज स्कूल में हो तो भी आप ये नोटिस कर सकते हो कि आप अपने आसपास के लोगों को ऑब्जर्व करना, लोग आपको देख रहे होंगे। अगर आपको लोग देख रहे हैं बार बार तो आप समझ जाओ कि आप बहुत ज़्यादा handsome हो। अब गर्ल्स में ना कुछ सेल्फ रिस्पेक्ट होता है, ऐसा नहीं कि वो आपको ताड़ती रहेंगी, लेकिन कभी-कभी आपको ज़रूर देखेंगी। वो बॉयज़ की तरह बेशरम नहीं होते, सुंदर लड़कियों को बिना पलक झपकाए दो तीन घंटे देख लिया। तो जहाँ भी जाते हो वहाँ पर लड़के लड़कियाँ आपको बहुत ज़्यादा अगर देखते हैं, खास करके लड़कियाँ ज़्यादा देखती हैं, तो समझ जाओ कि आप handsome हो। अब कई बार ऐसा भी होता है कि आप किसी के बगल से गुजर रहे हो और वो इंसान आपको स्माइल दे रहा है, ये भी एक साइन होता है कि आप attractive हो, handsome हो। बढ़ते हैं अपने सेकेंड नंबर साइन की तरफ। सेकेंड नंबर साइन है लोग आपके ओपिनियन की वैल्यू करते हैं। हम लोग भगवान द्वारा क्रिएट किए गए हैं सोशली लोगों से इंटरेक्ट करने के लिए, मेलजोल बढ़ाने के लिए। ऐसे सिचुएशन में समाज सोसाइटी में अगर आपकी वैल्यू नहीं हो, रिस्पेक्ट ना हो, तो आपके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि लोग आपका मजाक बनाने लगते हैं। आपके पास भी एक ग्रुप होगा, आप भी लोगों से इंटरेक्ट करते होगे, मे बी सोसाइटी के लोगों से करो, मे बी दोस्तों से करो, मे बी स्कूल के फ्रेंड्स से करो, जिनसे भी करो, लेकिन लोगों से इंटरेक्ट करते होगे। आप अपना ओपिनियन देते होगे किसी न किसी मैटर पर। अक्सर ऐसा देखा गया है कि ग्रुप में जो अनअट्रैक्टिव होता है उसके ओपिनियन की कोई वैल्यू नहीं होती है। अगर आपके ओपिनियन की वैल्यू की जाती है तो समझ जाओ कि आप handsome हो, attractive हो। ये रियलिटी है हमारे समाज सोसाइटी की कि जो लोग attractive दिखते हैं, जो लोग handsome दिखते हैं, उनकी बहुत ज़्यादा कदर किया जाता है, उनकी बहुत ज़्यादा वैल्यू किया जाता है। उनके सामने जो अगली होते हैं, तो आपकी अगर बहुत ज़्यादा वैल्यू हो रही है, कदर हो रही है, लोग आपके ओपिनियन की वैल्यू कर रहे हैं, तो आप attractive हो, handsome हो। थर्ड पॉइंट है रिलेशनशिप में आना आपके लिए बहुत ईजी है। जनरली हमारे समाज सोसाइटी में ये देखा गया है कि अगर आप अगली हो, अगर आप कुद्रूप हो, अगर आप अनअट्रैक्टिव हो, तो रिलेशनशिप में आने के लिए आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है। जनरली आज के टाइम में लड़कियां कुद्रूप लड़कों को, अनअट्रैक्टिव लड़कों को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। अगर आप बहुत ईजीली किसी लड़की को इम्प्रेस कर लेते हो, उनके साथ रिलेशनशिप बना लेते हो, तो सिंपल लॉजिक है, आप handsome हो।
यूजुअली अगर आप कुद्रूप होते हो, अनअट्रैक्टिव होते हो, अगली होते हो, ये एक साइन होता है कि आप हेल्दी नहीं हो। और ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है कि आदिवासियों के टाइम से ही चला आ रहा है कि लड़कियां हेल्दी लड़कों को पसंद करती हैं ताकि उनका नेक्स्ट जनरेशन भी हेल्दी हो। तो आपका Handsome दिखना मेंटली फिजिकली ये शो करता है कि आप काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो, और जिस वजह से गर्ल्स आप पर अट्रैक्ट होती हैं, जिस वजह से रिलेशनशिप में आना आपके लिए बहुत ईजी हो जाता है। मोस्टली लड़के रिलेशनशिप के लिए स्ट्रगल करते हैं, इसका यही रीज़न होता है कि वो अपने हेल्थ पर ध्यान नहीं देते, मेंटली फिजिकली वो वीक होते हैं, जिस वजह से वो लड़कियों की पसंद नहीं बन पाते। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, लोग आपको कॉम्प्लीमेंट्स देते रहते हैं। बेसिकली अगर एक इंसान को खुद को या खुद के व्यक्तित्व को लेकर शक हो जाता है तो खुद को लेकर वो बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो जाता है और हमेशा चिंतित रहता है, और वो उन कॉम्प्लीमेंट्स को भी भूल जाता है जो लोग उसके व्यक्तित्व के बारे में बोलते रहते हैं। कई बार आपके साथ भी ऐसा होता है कि लोग आपको कॉम्प्लीमेंट्स देते हैं लेकिन आप भूल जाते हो। आपको बस फोकस करना है, आपको बस नोटिस करना है कि क्या लोग आपको हमेशा कॉम्प्लीमेंट्स देते रहते हैं। यहाँ हमेशा कॉम्प्लीमेंट्स देते रहने का मतलब ये नहीं कि सब आपको बोलते रहेंगे ओए होए क्या Handsome लग रही है, ओए होए क्या आइटम लग रही है, ऐसी बात नहीं है। कभी-कभी लोग आपको बोलते होंगे अरे यार तू बहुत Handsome लग रहा है, इस ड्रेस में तू बहुत attractive लग रहा है। जनरली कई बार ऐसा होता है कि हम लोगों के कॉम्प्लीमेंट्स को इग्नोर कर देते हैं, हम नोटिस नहीं कर पाते, हमें लगता है कि वो मजाक कर रहे हैं। जैसे आज से 4-5 साल पहले लड़कियां मुझे बोलती थी तू Handsome है, मुझे बिलीव नहीं होता था। ये बिलीव इसलिए नहीं होता था क्योंकि मैं खुद को लेकर बहुत इनसिक्योर था। मुझे लगता था कि मैं बहुत गंदा हूँ, मैं बहुत अनअट्रैक्टिव हूँ, मैं बहुत बेकार हूँ। तब लोग अगर कॉम्प्लीमेंट्स भी देते थे मैं सोचता था कि यार मजाक कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं था। मैं Handsome था हमेशा से। वैसे आप लोग कमेंट करके बताना मैं Handsome दिखता हूँ या नहीं। वैसे मुझे तो पता ही है कि मैं दिखता हूँ, बस इंगेजमेंट बढ़ाने के लिए बोल रहा था। साइन नंबर 5, आपके आसपास के लोग हमेशा खुश रहते हैं। अब आसपास के लोग हमेशा खुश रहते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि अगर आसपास मातम चल रहा हो फिर भी लोग हंस रहे हैं। प्लीज़ इसको करेक्ट करते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि आप कहीं जाते हो और लोग आपसे खुश रहते हैं, लोग आपसे इम्प्रेस रहते हैं और लोग आपसे बातचीत करने में इंटरेस्टेड रहते हैं। आपके साथ कभी ऐसा हुआ होगा कि आप कहीं जाते हो जहाँ का माहौल एकदम वीराना सा है और एकदम माहौल खुशनुमा हो जाता है आपके जाते ही। ये कुछ इस तरह होता है कि जो Handsome लोग होते हैं उनका ऑरा ही अलग होता है, उनके प्रेजेंस से लोगों को खुशी मिलती है। अब इसका मतलब ये नहीं कि आप एक चमत्कारी बाबा बन जाओगे, जिसके पास भी आप जाओगे वो खुश हो जाएगा, ज़रूरी नहीं है। लेकिन हाँ, बहुत हद तक अगर उसके लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं चल रही है तो आपके जाने से वो खुश होगा। एक और रीज़न होता है खुशी का जो Handsome attractive लोग होते हैं वो दिखने में काफ़ी अच्छे होते हैं, जिस वजह से हमारी आंखों को वो अच्छे लगते हैं, जिस वजह से हम खुश होते हैं। सो इन पांच साइंस में अगर दो साइंस में मिल जाते हैं तो my tips tv के हिसाब से आप Handsome घोषित कर दिए गए हो। बाकी अगर तुम Handsome नहीं हो देन तुम No Fap करो। No Fap करके बहुत Handsome दिख सकते हो। No Fap नहीं कर पा रहे हो, No Fap with extra power एक बुक बनाई है मैंने, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको अगर पढ़ लिया पक्का No Fap कर पाओगे। लिंक से जाकर बाय करो इस बुक को। वीडियो पसंद आई लाइक करो और फ्री में ऐसे अमेजिंग कंटेंट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना, ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लेना। Thanks for watching guys, love you all.